मोटोरोला के हैंडसेट में सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि ये एक तो वैसे भी मार्केट में बिक नहीं रही है और यदि बिक भी रही है तो उसमें सर्विस सेंटर के प्रॉब्लम आ जा रहे हैं। अब जैसे कि सबसे ज़्यादा जो मेरे पास जो कमेंट आ रहे हैं मोबाइल के पासवर्ड को लॉक होने के, वो आ रहे हैं आपके मोटोरोला के हैंडसेट के, जिस कारण से मुझे आज के इस वीडियो को बनाना पड़ रहा है। तो दोस्तों, यदि आपके पास भी, यदि आपके पास भी कोई मोटोरोला का हैंडसेट है और यदि उसमें पासवर्ड लॉक लग गया है और आप उसे यदि अनलॉक नहीं कर पा रहे हैं तो ये वीडियो स्पेशली आपके लिए, जहां पे आप ये सीखोगे कि किस तरह से घर बैठे मोटोरोला के किसी भी हैंडसेट के पासवर्ड को आप घर बैठे कैसे हटा सकेंगे, उसके पासवर्ड को आप रीसेट कर सकेंगे, चाहे आपके पास उसका पैटर्न लॉक लग जाए या फिर आपका वहां पे पासवर्ड लॉक लग जाए, कोई भी पासवर्ड हो आपका, यहाँ पे आज के इस वीडियो से आप अनलॉक करना सीखेंगे। इस वीडियो को आप अंत तक पूरा जरूर देखिएगा। यहां से आप मोटोरोला के किसी भी हैंडसेट को, चाहे वो कितना भी पुराना हो, चाहे वो लेटेस्ट हो, चाहे आपका महंगा हो या फिर सस्ता मोटोरोला का हैंडसेट हो, आप आज के इस वीडियो को देखने के बाद अपने मोटोरोला स्मार्टफोन को घर बैठे चुटकियों में दो से तीन मिनट के अंदर आप उसे अनलॉक कर पाएंगे। और ये मेरी गारंटी है कि जब आप इस मेथड से अनलॉक करेंगे तो आपके मोटोरोला हैंडसेट का एक भी डेटा लॉस नहीं होगा, आप अपने मोटोरोला को यूज कर पाएंगे विदाउट एनी डेटा लॉस। तो चलिए आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को बिना किसी टाइम वेस्टिंग के यहाँ पे शुरू करते हैं और जानते हैं कि आखिरकार हम अपने सर्विस सेंटर में किस तरह से किसी भी मोटोरोला को हम यहाँ पे अनलॉक करते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पे शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, ये कहने की ज़रूरत नहीं है कि आज के टाइम में यदि आपका मोबाइल आपका लॉक हो जाता है तो आपका कितना इंपॉर्टेंट डेटा आपके हैंडसेट में मौजूद रहता है, तो इसी बात का ध्यान रखेंगे। इसलिए हम जो यहाँ पे मेथड इस्तेमाल करने वाले हैं उसे कहते हैं ऑफलाइन मोड का कोड, और इसी कोड का हम इस्तेमाल करेंगे इस हैंडसेट को अनलॉक करने के लिए। तो सबसे पहला काम हमें यहाँ पे क्या करना है, चलिए वो मैं बता दूं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की बैटरी को मिनिमम थर्टी परसेंट चार्ज करना है। यदि आपकी बैटरी परसेंटेज थर्टी परसेंट से ज़्यादा है तो आप इस मेथड को अपने हैंडसेट में अप्लाई कर पाएंगे। यदि कम है तो आप लगे हाथ अपने फ़ोन को बैटरी चार्जिंग पे लगा दीजिए ताकि आप इस मेथड को कर सकें। अब उसके बाद जो नेक्स्ट, नेक्स्ट स्टेप आपको लेना है वो लेना है कि आपको अपने हैंडसेट में से सिम कार्ड को और मेमोरी कार्ड को दोनों को बाहर निकाल देना है। यदि आपका सिम कार्ड और मेमोरी कार्ड दोनों बाहर नहीं निकलेगा तो हो सकता है कि मोबाइल के अनलॉकिंग में आपका वो जो मेमोरी कार्ड है या फिर सिम कार्ड है वो करप्ट हो सकता है। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है, इसीलिए आपको दोनों को बाहर निकाल देना है। थर्ड, आपको काम यहाँ पे ये करना है कि आप पेशेंस के साथ इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक एक एक स्टेप को आप देखिए, सीखिए और अपने लॉक स्मार्टफोन में आप उसे जब अप्लाई करेंगे तो आप अपने मोबाइल को अनलॉक कर पाएंगे। तो चलिए अब बात करते हैं कि आप किस तरह से अपने मोबाइल को अनलॉक करेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों आपको जो अगला स्टेप लेना है वो सिंपल है और वो स्टेप है कि आपको अपने हैंडसेट को एयरप्लेन मोड में आपको एक्टिवेट कर देना है, यानी कि आपके हैंडसेट के एयरप्लेन मोड को आपको यहाँ पे एक्टिवेट कर देना है। ठीक है, अब यहाँ पे आपका हैंडसेट पूरी तरह से ऑफलाइन हो चुका है। नेक्स्ट स्टेप आपका है यहाँ पे आपको इमरजेंसी कॉल पे क्लिक करना है। आपके हैंडसेट में इमरजेंसी कॉल यहाँ पे चला आएगा और ये आप देख सकते हैं इमरजेंसी कॉल्स ओनली यहाँ पे लिखा हुआ है। अब सिंपली लोग इसका इस्तेमाल तो करते हैं अपने डेली रूटीन लाइफ में, लेकिन इसका इस्तेमाल बहुत ही कम होता है। जैसे कि आप इमरजेंसी कॉल का हेल्प लेते हैं पुलिस को बुलाने के लिए, एम्बुलेंस को बुलाने के लिए, फायर ब्रिगेड को कॉल करने के लिए, लेकिन हमें यहाँ पे जो काम करना है वो करना है मोबाइल के पासवर्ड को अनलॉक करने के लिए, क्योंकि अभी आपके मोबाइल के साथ ही इमरजेंसी का टाइम आया हुआ है और इसे अभी आपको इस प्रॉब्लम से बाहर निकालना है। तो सबसे इजी जो स्टेप है वो मैं आपको बता रहा हूं, जो हम अपने सर्विस सेंटर में तेरह सालों से कर रहे हैं और अभी का ये लेटेस्ट यानी कि 2023 का ये मेथड है, क्योंकि हर समय टाइम टू टाइम ये मेथड भी बदलता रहता है due to some security reasons. ठीक है, तो अब अगला जो स्टेप हमें यहाँ पर लेना वो है, यहाँ पे हमें एक ऑफलाइन का कोड इस्तेमाल करना होगा और वो कोड है स्टार हैज, और यहाँ पे आप डिस्प्ले पे देख सकते हो। अब इस कोड को हमें यहाँ पे इस्तेमाल करके लास्ट में आपको one double zero one and hash ये आपको इस्तेमाल करना। आप चाहें तो इस कोड का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ठीक है, आपको मैंने यहाँ पे फिर से दिखा देता हूँ, इस तरह का ये कोड है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लें या फिर इसे कहीं कॉपी पेन लेके लिख लीजिए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कोड है। अब इस कोड को हमने यहाँ पे तो टाइप कर दिया, लेकिन हमें इस कोड का करना क्या है। सिंपली हमें इस कोड पे थ्री टाइम्स कॉल करने हैं। कॉल करना बहुत ही ज़्यादा ईजी है। सिंपली आप यहाँ पे कॉलिंग पे क्लिक करिए, एक कॉल फील्ड का मैसेज मिलेगा, आपको इसे ओके कर देना है। इस तरह से आप इस प्रोसेस को पूरी तरह से तीन बार यानी कि थ्री टाइम्स आप इसे कंप्लीट करेंगे और अब आपका हैंडसेट पूरी तरह से ऑफलाइन मोड में चला गया है। अब आपका मोबाइल जो है वो अनलॉक होने के लिए रेडी है। तो अब हम यहाँ पे अगले स्टेप की तरफ आपको लेके चल रहे हैं। सिंपली आपको इन कोड को यहां से हटा देना है। अब मैं यहां पे इस्तेमाल करने वाला हूं गूगल एफआरपी लॉक का। जी हां, आप ध्यान से सुनिए, मैं आपको क्या नाम बता रहा हूं। इसका नाम है गूगल एफआरपी लॉक, जो हमारे सर्विस सेंटर में हर महीने ये नया कोड आता है, जिसके हेल्प से हम गूगल एफआरपी मोड को एक्टिवेट करते हैं और यही आपका फाइनल और मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप है। तो इसलिए इसे ध्यान से देखिए। अब मैं जो भी बताऊं उसे आप आराम से सुनिए और उसे अपने लॉक मोबाइल में आप अप्लाई करिए। सिंपली अब आपको यहाँ पे एक मैं कोड डाल रहा हूँ, उसे मैं यहाँ पे आपको डाल कर दिखा रहा हूँ। ये कोड अभी का लेटेस्ट कोड है जो आप यहाँ पे देख रहे हो, star hash five six nine six nine star two five double one star one two one and star hash. देख रहे हैं, ये कोड अब आपको अपने स्मार्टफोन में इंटर करना है और इस कोड का मैं आपको नाम बता दूं, ये कोड है गूगल एफआरपी कोड। जी हाँ, अब ये गूगल एफआरपी कोड का जब आप यहाँ पे इस्तेमाल करोगे तो आपका हैंडसेट जो है उसके सारे पासवर्ड यहाँ पे रीसेट हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन इसका इस्तेमाल करने का भी एक तरीका होता है, एक मेथड होता है जिसके बिहाफ पे आप इसे यूज करेंगे अपने लॉक स्मार्टफोन में। तो सिंपली अब आपको यहाँ पे इस कोड को डाल लेना है। लेकिन इस कोड का एक डिमेरिट है कि ये कोड हर महीने बदल जाता है। गूगल के द्वारा ये कोड हमें दिया जाता है, जिसके बदले गूगल हमसे एक अच्छा खासा मोटा अमाउंट भी ले लेती है, ठीक है। लेकिन फिलहाल के लिए ये कोड मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट में दे रहा हूं। यदि आप इस वीडियो को लेटेस्ट में देख रहे हैं तो ये कोड आपके मोटोरोला के हैंडसेट में वर्क करेगा, लेकिन यदि आप इस वीडियो को किसी और महीने में देख रहे हैं तो हो सकता है तब तक ये कोड यहाँ पे चेंज हो चुका होगा और उस समय के लिए आपको नया कोड चाहिए होगा। तो उस केस में आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए आप हमारे चैनल को मेंबरशिप को आप ज्वाइन कर लीजिएगा। जैसे ही आप हमारे चैनल के मेंबरशिप को ज्वाइन करेंगे, उसी के साथ हमारी टीम आपको इंस्टेंट एक व्हाट्सएप पे वीडियो कॉल करके आपको लेटेस्ट का जो गूगल एफआरपी कोड है वो आपके फ़ोन में इंटर कर देगी, जिससे आपका भी स्मार्टफोन अनलॉक हो जाएगा। आगे के स्टेप के लिए चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि अब यहाँ पे हमें अगला स्टेप क्या लेना है। सिंपली आपको ये कोड डालने के बाद इस कोड पे आपको सेवन टाइम कॉल करना है। तो कॉल करना बहुत ही आसान है। आप यहाँ जब कॉल पे क्लिक करोगे आपको एक कॉल फील्ड का मैसेज मिलेगा, आपको इसे ओके कर देना है। इस प्रोसेस को आपको टोटली सेवन टाइम करना है। तीन टाइम मैंने कर दिया, फोर फाइव सिक्स एंड सेवन। अब इसके बाद आपको यहां पे दस सेकंड तक आपको यहां पे वेट करना है, सॉरी, ठीक है। हम्म। अब आपको यहां पे 10 सेकंड तक आपको यहां पे वेट करना है, जिससे क्या होगा कि आपका जो स्मार्टफोन है वो बैकग्राउंड में आपके पासवर्ड को यहां पे रिमूव कर देगा, जैसे कि आप यहां पे देख पा रहे हो। अब इसके बाद सिंपली आपको यहां पे 10 सेकंड जब हो जाए, आप यहां पे होम स्क्रीन को क्लिक कर देना और दोस्तों आप देख सकते हो इस तरह से आपका हैंडसेट घर बैठे ही अनलॉक हो जाएगा। Without any computer and without any software आप अपने मोबाइल को अनलॉक कर पाएंगे। लेकिन मान के चलते हैं यदि आपका हैंडसेट अभी भी अनलॉक नहीं हुआ है, उस केस में आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए आप हमें ज्वाइन कर ले। जैसे ही आप हमें ज्वाइन करेंगे, हमारे टीम की तरफ से आपको एक व्हाट्सएप पे वीडियो कॉल चला जाएगा और उस वीडियो कॉल के हेल्प से हमारी टीम आपके हैंडसेट को दो मिनट के अंदर गारंटी के साथ अनलॉक करके दे देगी। तो आप एक बार हमारे चैनल को ज्वाइन करके ट्राई जरूर कीजिएगा।